पूरे 21 त्रिकोणमिति के सूत्र देखेंगे। उसके बाद आपको कोई दूसरा सूत्र याद नहीं करना पड़ेगा त्रिकोणमिति में। तो इस video को पूरा देखिए और अन्य video को देखने के लिए चैनल पर विजिट करें। यहाँ पर एक नंबर आपका सूत्र है साइन माइनस एक्स बराबर माइनस साइन एक्स होता है। दो नंबर सूत्र है कोस माइनस एक्स बराबर आपका कोस एक्स होता है। यानी जब भी आपको कोस माइनस का एंगल दे रखा हो तो वो आपको कोस प्लस एंगल में कंसिडर करके चलना है। तीन नंबर सूत्र है दोस्तों आपका कोस एक्स प्लस वाई बराबर cos x cos y minus sine x sine y होता है। तो इस video को पूरा देखिए देखिए थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन आपको सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे और इसके साथ हम फॉर्मूलों के एक दूसरे के साथ रिलेट करके याद करना भी सीखेंगे। चार नंबर सूत्र है दोस्तों आपका कोस एक्स माइनस वाई का, cos x cos y plus sine x sine y. इनको याद कैसे करेंगे? देखिए कोस है तो cos x cos x cos cos सात है, साइन साइन सात है, यहाँ साइन साइन सात है, कोस कोस सात है। उसके अलावा यहाँ प्लस है, यहाँ माइनस, यानी चिन्ह उल्टा होके आ रहा है, यहाँ माइनस है, यहाँ प्लस, यानी चिन्ह उल्टा होके आ रहा है। इसके विपरीत अगला जो हम सूत्र देखने वाले हैं उसमें कुछ और होगा, यानी साइन एक्स प्लस वाई का जो सूत्र है उसकी बात करेंगे। उससे पहले कुछ और सूत्र जानते हैं। देखिए सूत्र नंबर पाँच, आपका cos pi by two minus जो एक्स होता है वो होता है साइन एक्स। इसके विपरीत छः नंबर सूत्र, sine pi by two minus x आपका कोस एक्स होता है। ठीक है, अब बारी कर बारी आ गई जिस सूत्र की मैंने बात की है। साइन एक्स प्लस वाई आपका sine x cos y plus cos x sine y होगा। देखिए मैंने क्या कहा कि यहाँ तो उल्टा आ रहा है, लेकिन यहाँ प्लस है तो यहाँ प्लस आएगा। इसके अलावा साइन कोस साइन कोस, यहाँ cos cos sine sine, okay, इसका उल्टा हो रहा पूरा। आठ नंबर सूत्र आपका साइन एक्स माइनस वाई बराबर साइन एक्स कोस वाई, यहाँ माइनस है तो यहाँ माइनस आएगा, cos x sine y. Okay ठीक है, यहाँ तक ठीक है। अब देखिए नौ नंबर सूत्र है, उसमें बहुत से सूत्र आपके एक साथ आ जाएंगे। दोस्तों cos pi by two plus x minus sine x और आपका sine pi by two plus x cos x. ये कैसे काम करता है दोस्तों, ये इसके लिए आपको चतुर्थांश को समझना होगा। फर्स्ट चतुर्थांश में तो सभी पॉजिटिव होते हैं ए एस टी सी नियम से। सेकंड में केवल साइन और कोसेक का प्रत्येक एंगल के लिए पॉजिटिव होते हैं। इसके अलावा देखिए आपका कोस की बात करें, टेन की बात करें, वो सब नेगेटिव होंगे। तो यहाँ पे ये होता है आपका जीरो से पाई बाई टू, यानी pi by two plus angle की बात की जा रही है। इसका अर्थ क्या होगा, ये आपका सेकंड क्वाड्रेंट, और सेकंड क्वाड्रेंट में देखिए जो cos pi by two plus angle होगा वो तो क्या देगा आपको, नेगेटिव वैल्यू देगा। और ये किसके इक्वल टू होता है दोस्तों, पाई बाई प्लस थीटा या माइनस थीटा कोस का, वो होता है साइन थीटा के। ये कि, किसकी वजह से, अपने उस क्वाड्रेंट की वजह से माइनस वैल्यू है, और इसी विपरीत ये आपका प्लस वैल्यू दे रहा है, क्योंकि ये सेकंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, प्लस वैल्यू रखता है। चलिए आगे की बात करते हैं। कोस पाई माइनस जो एक्स होता है वो होता है आपका माइनस कोस एक्स, और साइन पाई माइनस एक्स होता है आपका साइन एक्स। अगेन यहाँ पे ये काम आ गया। देखिए जो सेकंड क्वाड्रेंट होता है वो होता है पाई बाई टू से पाई, तो पाई माइनस थीटा कोई भी होगा यानी वो सेकंड क्वाड्रेंट में, तो यहाँ पे देखिए सेकंड क्वाड्रेंट के लिए आपका ये प्लस दे रहा है, ये सेकंड क्वाड्रेंट के लिए आपका नेगेटिव वैल्यू दे रहा है। अब cos pi plus x minus cos x और sine pi plus x minus sine x. अब देखिए ये किस में आ गया, pi plus theta third quadrant में। तो थर्ड क्वाड्रेंट में आपका कौन पॉजिटिव होगा, टेन थीटा, और वो पॉजिटिव होगा। तो यहाँ साइन भी नेगेटिव है, कोस भी नेगेटिव है, तो ये कोस नेगेटिव आया, साइन भी नेगेटिव आया। इस प्रकार से दोस्तों समझ के याद करेंगे तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। अगली बात करते हैं कोस टू माइनस एक्स की। ये कोस एक्स किस में चला गया आपका, फोर्थ क्वाड्रेंट में। तो फोर्थ क्वाड्रेंट में आपका कोस तो क्या है, पॉजिटिव, इसीलिए पॉजिटिव, लेकिन साइन क्या होता है दोस्तों, केवल सेकंड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में आपका क्या आएगा, नेगेटिव। ये फोर्थ क्वाड्रेंट कैसा है, टू पाई माइनस एक्स। तो देखिए जो फोर्थ क्वाड्रेंट होता है वो होता है आपका थ्री पाई बाई टू से टू पाई। ये पाई माइनस एंगल का अर्थ क्या हुआ, sorry two pi minus angle यानी टू पाई से कम, टू पाई से कम का अर्थ क्या हुआ कि वो आपका फोर्थ क्वाड्रेंट में। ओके, यहाँ पर समझ गए। अब बात करते हैं दोस्तों दस नंबर की, तो इसको मैं वाइप कर देता हूँ, नौ कंप्लीट हो चुके हैं आपके। दस नंबर क्या है, दस नंबर है आपका है टेन एक्स प्लस वाई का सूत्र। ये होता है दोस्तों आपका टेन एक्स tan y बट्टे one minus tan x tan y. ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों बात करते हैं ग्यारह नंबर की। ये आपका टेन एक्स माइनस वाई, बिल्कुल सिंपल है। यहाँ चिन्ह प्लस है, यहाँ प्लस है, यहाँ चिन्ह माइनस है, तो यहाँ आपका चिन्ह माइनस आ गया, बट्टे वन प्लस है माइनस है, यहाँ माइनस है तो प्लस आएगा। ओके, तो इस प्रकार से रिलेट करके याद करेंगे तो आपको कम मेहनत में ज़्यादा रिजल्ट मिलेगा। बारह number cot x plus y, ये आएगा दोस्तों cot x cot y minus one बट्टे cot y plus cot x. इसको ऐसा याद रख सकते हैं। देखिए टेन में नीचे उसका गुणा में होके आ रहा है, लेकिन इसका गुणा में ऊपर होके आ रहा है, और यहाँ देखिए वन माइनस टेन का गुणा का है, लेकिन यहाँ कोट गुणा में माइनस वन आ रहा है। ओके, समझ आ गया। आप खुद अपने तरीके से सूत्र को एक दूसरे के साथ रिलेट करें। अब तेरह नंबर सूत्र है आपका कोट एक्स माइनस वाई, ये आएगा आपका कोट एक्स कोट वाई। यहाँ देखिए प्लस है माइनस आया, यहाँ माइनस है तो प्लस आएगा, और इन दोनों के बीच आपका माइनस आएगा, यानी इसका उल्टा। ओके, समझ गया। अगला सूत्र होता है चौदह नंबर आपका कोस टू एक्स बराबर cos square x minus sine square x. Okay, इसको आगे आगे आप अलग अलग तरीके से जितना अरेंज करेंगे वैसे आपका ये बन जाएगा cos two cos square x minus one. कैसे, साइन स्क्वायर बराबर दोस्तों आप क्या लिख सकते हैं, one minus sine square x, sorry one minus cos square x, और कोस स्क्वायर एक्स बराबर लिख सकते हैं आप one minus sine square x इस हिसाब से, और बराबर one minus two sine square x या बराबर one minus tan square x बट्टे one plus tan square x. तो ये इस प्रकार से है, जो इसका आगे का अरेंजमेंट ही है। बाकी मेन फॉर्मूला क्या है इसका, cos square x minus sine square x. Okay, उसके बाद आपके पास फॉर्मूला आता है फॉर्मूला नंबर पंद्रह। पंद्रह नंबर फॉर्मूला बहुत महत्वपूर्ण है। ये है आपका साइन टू एक्स बराबर two sine x cos x. इसको अरेंज करते हैं तो आपका टू टेन एक्स बट्टे one plus tan square x प्राप्त होता है।
ठीक है, अगला फॉर्मूला है आपका सोलह नंबर। ये है आपका दोस्तों टेन टू एक्स बराबर टू टेन एक्स। ये तो कहाँ से आ रहा है आपको? ऊपर के जो फॉर्मूले उनसे ही अरेंजमेंट करके आ रहा है। कौन से फॉर्मूले से? आपका टेन एक्स प्लस वाई के सूत्र में। यहाँ पे वाई की जगह एक्स रखेंगे तो ये आपका सूत्र बन जाएगा। ओके, तो ऊपर के कुछ महत्वपूर्ण सूत्र यदि आपको याद है तो आगे के सूत्र आपको अपने आप मिल जाते हैं। सत्रह नंबर सूत्र साइन थ्री एक्स, ये होता है three sine x minus four sine cube x. Okay, बात करते हैं अगले सूत्र की अट्ठारह नंबर की। देखिए हम नज़दीक पहुंच चुके हैं। कोस थ्री एक्स, ये होता है आपका four cos cube x minus three cos x. उन्नीस नंबर टेन थ्री एक्स, ये होता है three tan x tan cube x बटे one minus three tan square x. ठीक है, ओके, इसकी कंडीशन क्या है कि जो आपका थ्री एक्स है वो not is equal to n pi plus pi by two होना चाहिए और जहां एन आपका पूर्णांक है। उन्नीस कंप्लीट हो गए, अब आपके बाकी है केवल और केवल दो सूत्र, उनकी अभी हम बात कर लेते हैं। बीस नंबर, बीस नंबर है आपका, ऊपर के सूत्र को अरेंज करने पर ही आया है। कोस एक्स कोस वाई बराबर two cos x plus y बटे टू और कोस एक्स माइनस वाई बटे टू। इसके अलग अलग भाग है। इसका सेकंड भाग है आपका cos x minus cos y, ये बराबर आएगा minus two sine x plus y बटे two sine x minus y बटे टू। ओके, तीन नंबर देखिए, sine x plus sine y बराबर two sine x plus y बटे टू और कोस एक्स माइनस वाई बटे टू। चार नंबर देखिए, sine x minus sine y बराबर two cos x plus y बटे two sine x minus y बटे टू। ओके, समझ आ गया। अब हमारा एक लास्ट फॉर्मूला बचा है, उसको भी हम इतना ही आसान तरीके से देख लेते हैं। इसमें भी आपको दोस्तों भाग मिलेंगे। ये लास्ट है आपका Two cos x cos y बराबर cos x plus y cos x minus y minus two sine x sine y बराबर cos x plus y minus cos x minus y. Two sine x cos y बराबर sine x plus y plus sine x minus y. Two cos x sine y बराबर sine x plus y minus sine x minus y. तो इस प्रकार से आपने देखा कि हमने पूरे 21 सूत्र को केवल इन 12 मिनट में पूरा लिख के देख लिया और आप भी इस प्रकार से प्रैक्टिस करेंगे, लिखेंगे, इनको एक चार्ट बनाएंगे और फिर इनको कंटिन्यू याद करेंगे तो आपको त्रिकोणमिति के आगे कोई दूसरे सूत्र याद नहीं करने पड़ेंगे। इनका ही कहीं पर यदि आपको काम में लेना पड़ेगा तो एक रीअरेंज होगा। ओके, चलिए हम अगले video में फिर मिलते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कहीं गलती लगी है तो नीचे कमेंट करके तुरंत बताएं।